जिस तरीके से डब्ल्यू एच ओ ने इसे वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट कहा है और लगातार इस पर निगरानी रखने के लिए कहा है, तो जाहिर तौर पर इसमें कोई ना कोई बात चिंता की ज़रूर है, लेकिन पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। और इस प्रोग्राम के माध्यम से यही कोशिश कर रहे हैं कि आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन सतर्क रहने की ज़रूरत है। और इसीलिए हमारे एक्सपर्ट्स आपको बता रहे हैं कि जे एन वन किस तरीके से प्रभाव डाल रहा है या जे एन वन किस तरीके से आने वाले समय में अपना रूप या प्रारूप बदलेगा। डॉक्टर साहब, यहाँ ये भी बहुत महत्वपूर्ण है समझना कि बहुत सारे लोगों में ये देखा जा रहा है कि सिम्टम्स कमोबेश एक है। आपने भी जिक्र किया कि चाहे वो इन्फ्लुएंजा वायरस हो, चाहे कोरोना का वायरस हो, सबके सिम्टम्स कमोबेश एक है। तो कितने दिनों के बाद ये, अ, टेस्ट जो है, अ, आर टी पी सी आर का कराना ज़रूरी हो जाता है या फिर वेट करने की ज़रूरत है?
हाँ देखिए, लक्षणों की अगर हम बात करें, फ़िलहाल अगर हम जे एन पॉइंट वन की बात करें तो इसके लक्षणों में कोई बहुत अधिक बदलाव नहीं हुआ है। जो पहले से कोविड के लक्षण थे, जिनमें आमतौर पे बुखार का आना और इसके अलावा आपका सोर थ्रोट होना, गला खराब होना, खांसी होना, कफ होना, बॉडी पेन होना, इसके अलावा कुछ कुछ गैस्ट्रोइंटेस्टिनल सिम्टम भी, जैसे पेट से संबंधित प्रॉब्लम भी हो सकती है। तो फिलहाल जो नॉर्मल लोग हैं उनको किसी तरह के, जैसे कोई पहले से उनको कोई गंभीर बीमारी नहीं है, तो वो आ, फिर भी अपने लक्षणों को कुछ टाइम के लिए ऑब्जर्व कर सकते हैं।
हम्म।
हाँ, उनके लिए ये हिदायत है कि वो मास्क पहने ताकि वो और किसी को वो स्प्रेड ना करें।
हम्म।
इसके अलावा जो बुज़ुर्ग लोग हैं, एल्डरली लोग हैं, या जिनको लिवर किडनी से संबंधित कोई प्रॉब्लम है, हार्ट से संबंधित कोई प्रॉब्लम है, इम्यूनिटी जिनकी कमज़ोर है, उन लोगों के लिए ज़रूरी है कि वो एक बार अपनी जांच ज़रूर करा लें। और देखिए, अभी जैसे गवर्नमेंट भी बात कर रही है, R T P C R test कराना इसलिए ज़रूरी हो जाता है क्योंकि जो R T P C R में पॉजिटिव सैंपल आते हैं उन्हीं का फर्दर हम जीनोम सीक्वेंसिंग करते हैं और उसके ज़रिए हम जानते हैं कि ये जो वेरिएंट है ये कितना ज़्यादा डोमिनेंट हुआ है।
हम्म। हम्म।
पर यहाँ पर एक चीज़ और मैटर करती है, देखिए अभी यहाँ पर पॉजिटिविटी रेट कितना बढ़ता है या केसेस कितने बढ़ते हैं वो ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। यहाँ पर महत्वपूर्ण ये है कि बीमार कितने लोग पड़ते हैं या अगर बीमारी की गंभीरता कितने लोगों को होती है या हॉस्पिटलाइजेशन की आवश्यकता कितने लोगों को पड़ती है।
हम्म।
तो हमें इन्फेक्शन कितना बढ़ रहा है वो ज़्यादा मतलब मैटर नहीं करता।
हम्म। हम्म।
हमें ये ऑब्जर्व करना है कि हॉस्पिटलाइजेशन तो कहीं नहीं बढ़ रहा। पर एक चीज़ यहाँ पर यह भी है, अगर बहुत ज़्यादा ट्रांसमिशन होता है, बहुत ज़्यादा लोग संक्रमित होते हैं, तो कुछ एक कैटेगरी स्पेसिफिक रहती है जिनको हॉस्पिटलाइजेशन की भी ज़रूरत पड़ सकती है।
मतलब इन्फेक्शन होना इतनी बड़ी बात नहीं है, मारक क्षमता इसकी किस तरीके की है और हॉस्पिटलाइजेशन किस तरीके से हो रहा है ये देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इस वक्त में। तो इसीलिए कहा जा रहा है कि इस वक्त घबराइए नहीं, सिर्फ सतर्कता बरतिए। डॉक्टर साहब, ये भी जानना बहुत ज़रूरी होता है इस वक्त कि चूँकि लगातार हम कह रहे हैं कि मौसम ठंडा है, और न्यू ईयर भी है, 25 दिसंबर भी है, सब पार्टी मोड में भी हैं, तो भीड़ भाड़ वाले इलाकों से बचने की हिदायत दी गई है। ऐसे में ये भी है कि पांच वेरिएंट है कोविड के जो इस वक्त प्रिवेल कर रहे हैं, तो क्या ऐसा संभव है कि एक साथ दो वेरिएंट भी अटैक कर सकते हैं?
आ, बिल्कुल, देखिए एक तो हम कोविड के जो बात करें कि पांच वेरिएंट अभी सर्कुलेट हो रहे हैं, पर अभी फ़िलहाल अगर वर्ल्ड वाइड बात करें तो ज़्यादा जो डोमिनेंट वेरिएंट है एक तो एक्स बी बी वेरिएंट है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो पिरोला जो कि अभी फ़िलहाल जे एन पॉइंट वन से पहले आया था, जे एन पॉइंट वन और पिरोला के अंदर कोई बहुत अधिक बदलाव नहीं है, आ, पर ये जितने भी वेरिएंट सर्कुलेट हो रहे हैं ये आ, सभी ओमिक्रॉन के ही सब लीनिएजेस हैं। तो इन वेरिएंट के बारे में जितनी हम लोगों को जानकारी है ये है कि ये हाँ संक्रामक है पर उतने घातक नहीं है, पहली बात। दूसरी बात, इसके अलावा रेस्पिरेटरी जो अन्य हमारे वायरस हैं वो भी सर्कुलेट हो, हो रहे हैं, पर हाँ ये भी होता है कि को इन्फेक्शन हो सकता है, दो तरह के इन्फेक्शन भी एक साथ आ, हो सकते हैं। पर यहाँ पर भी एक कैटेगरी को खास तौर पे ध्यान रखना जो वनरेबल है, इसके साथ साथ खास तौर पे जो प्रेग्नेंट वीमेन हैं उनको भी बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है। पर अच्छी बात यहाँ पर यह है कि देखिए भारत के अंदर क्योंकि वैक्सीनेशन काफ़ी, वैक्सीनेशन कवरेज काफ़ी रहा था, तो वैक्सीन की इम्यूनिटी हमारे पास है। इसके अलावा नेचुरल इन्फेक्शन भी थर्ड वेव के बाद लोगों को काफ़ी हो गया था, लगभग 90% लोगों को नेचुरल इन्फेक्शन हुआ था, तो वो भी एंटीबॉडीज़ हमारे पास है। तो उस तरह से एक तरह की हाइब्रिड इम्यूनिटी हमारे पास है।
हम्म, ये भी सवाल उठता है कि जिस तरीके से आपने वैक्सीन की चर्चा की तो बहुत लोगों के जहन में बार-बार ये सवाल आता है। हालांकि ज़्यादातर लोग अब ये समझ चुके हैं कि ओमिक्रॉन के बाद इम्यूनिटी इन्वेड करना बहुत आसान हो गया, चाहे आपने वैक्सीन ली हो या नहीं ली हो। लेकिन अगर मान लेते हैं कि इम्यूनिटी को इन्वेड किया किसी भी वेरिएंट ने, तो क्या वैक्सीन लेने की ज़रूरत है या फिर आ, इसकी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एंटीबॉडीज़ तो लगातार शरीर में बन रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, देखिए इसके अंदर इन्फेक्शन हुआ, संक्रमण हुआ, मतलब आपको मामूली से लक्षण हुए, सर्दी खांसी जुकाम, और जैसा हमने बताया है कि इस वेरिएंट से आमतौर पे अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन आपको रहता है, लंग्स तक ये नहीं जाता है। तो नॉर्मल आपको लक्षण आए और उसके बाद आप थोड़े दिन के अंदर आइसोलेशन में आप ठीक हो गए। वैक्सीन का जैसा हमने बताया कि वैक्सीन का जैसा हमने थर्ड वेव में भी देखा कि ओमिक्रॉन के जितने भी लीनिएजेस आए उन सबसे हम लोगों को प्रोटेक्शन मिला कि बहुत ज़्यादा किसी को बीमारी की गंभीरता नहीं हुई। और फिलहाल जैसे बाहर भी अगर हम देखें, अगर इंटरनेशनल डेटा भी देखें तो इसके अंदर भी वैक्सीन की काफ़ी अच्छा प्रोटेक्शन लोगों को मिला। और जैसा अभी हमने बात की कि क्योंकि नेचुरल इन्फेक्शन भी रहा था फर्स्ट वेव में भी, सेकंड वेव में लगभग 80% लोगों को नेचुरल इन्फेक्शन मिला था और थर्ड वेव में तो 90% तक तक लोग जो है वो नेचुरली इन्फेक्टेड हुए थे।
हम्म। हम्म।
तो मैं समझता हूँ अभी किसी तरह का एडिशनल कोई बूस्टर डोज लेने की अभी तो आवश्यकता नहीं पड़ेगी, पर बाद में आगे कोई अपडेटेड वैक्सीन आती है और गवर्नमेंट की गाइडलाइंस आती है, उसके बाद जिस भी तरह के दिशा निर्देश आते हैं तो फिर फर्दर अपडेटेड बूस्टर लिया जा सकता है।
बिल्कुल, बहुत बारीकी से समझा रहे हैं और इसे समझना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि कोरोना का खतरा जो है वो बढ़ा इस लिहाज से रहा है क्योंकि आंकड़े बढ़ रहे हैं, लेकिन पैनिक होने की कोई सिचुएशन इस वक्त नहीं दिखाई पड़ रही है। ऐसे में डॉक्टर।